जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका pramod sir Varanasi में। तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे जूनियर असिस्टेंट के टाइपिंग के बारे में। आपको टाइपिंग कैसे सीखनी है, किस फॉन्ट में सीखनी है, ताकि आपका सिलेक्शन होने की पॉसिबिलिटी 100% बढ़ जाए, क्योंकि यहाँ पर पद है 5512 और वैकेंसी काफ़ी अच्छी है और इतनी बड़ी वैकेंसी जो है आपको अब जल्दी देखने को नहीं मिलने वाली है। तो अपने आप को पूरी तरह से पढ़ाई में झोंक दीजिए, इससे बेस्ट अपॉर्चुनिटी अब नहीं मिलने वाली है। और जितने भी फॉर्म यहाँ पर आएंगे अब 2023 के माध्यम से, वह वैकेंसी काफ़ी लंबी खींचेगी। तो जिन्होंने 2022 में पेट दिया था उनके लिए काफ़ी अच्छा अपॉर्चुनिटी है या जूनियर असिस्टेंट 2023, ठीक है। तो इसका शॉर्ट लिस्टिंग आपका दिसंबर के एंड या जनवरी तक हो जाएगा। देखिए, एग्जाम चाहे जब हो, लेकिन अपनी तैयारी इस प्रकार रखिए कि अब की बार यह सीट जो है आपकी फिक्स हो जाए। तैयारी आपकी चल रही होगी, लेकिन साथ ही साथ इसमें टाइपिंग भी आपको सीखना है, क्योंकि टाइपिंग भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। क्योंकि आप रिटर्न में चाहे जितना स्कोर कर लें, यदि आप टाइपिंग में फेल हो जाते हैं तो यहाँ पर आपका सब कुछ बेकार हो जाएगा। इसलिए अपने आप को इस प्रकार प्रिपेयर करिए कि अब की बार एक सीट इसमें फिक्स हो सके और बेरोजगारी का धब्बा हट सके। तो चलिए सीखते हैं, यहाँ पर कुछ जानते हैं कि यहाँ पर कैसे टाइपिंग सीखनी है, ठीक है। तो सबसे पहले बता दें कि इसका सिलेबस आप लोग जानते होंगे कि यहाँ पर Hindi, reasoning, GK, UP special और कंप्यूटर 5 सेक्शन से प्रश्न आने वाले हैं। टोटल 100 नंबर की परीक्षा है और यहाँ पर 100 नंबर से ही कट ऑफ बनने वाला। टाइपिंग केवल और केवल यहाँ पर आपको क्वालिफाई करना है, यानी क्वालिफाई नेचर यहाँ पर टाइपिंग है। तो साथ ही साथ पढ़ाई के साथ आपको टाइपिंग भी शुरू कर देना है। ऐसा नहीं कि एग्जाम हो जाएगा उसके बाद टाइपिंग शुरू करना है, नहीं, बिल्कुल ये गलती नहीं करना है। टाइपिंग अभी से स्टार्ट कर दीजिए, चाहे यहाँ पर हाफ एन आवर यानी चाहे आधे घंटे यहाँ से ही टाइपिंग स्टार्ट करिए, या 15 मिनट आप हिंदी करिए, 15 मिनट इंग्लिश करिए, लेकिन टाइपिंग आज से ही स्टार्ट करिए, क्योंकि आज आप मेहनत करेंगे वही आपके लिए अच्छा होगा, ठीक है। अगर आप आज पढ़ना शुरू कर देंगे तो एक रात ऐसी भी आएगी जिस दिन जो है आप खुशी से सो नहीं पाएंगे और ज्वाइनिंग का इंतजार करेंगे, ठीक है। इसलिए आज से पढ़ाई स्टार्ट कर दीजिए, इससे बेस्ट अपॉर्चुनिटी अब नहीं मिलने वाली है। अब देखिए, टाइपिंग के लिए आप बेस्ट चीज सजेस्ट कर रहे हैं कि आप कौन सी बुक लेंगे जिससे आप टाइपिंग सीख सकें और किस फॉन्ट पर टाइपिंग करना है।
देखिए टाइपिंग यहाँ पर हिंदी और इंग्लिश दो टाइपिंग होने वाली है। हिंदी में सबसे बड़ी समस्या आती है कि मंगल पे सीखें या कृति देव पे सीखें, ठीक है। तो इंग्लिश में कोई दिक्कत है नहीं, इंग्लिश में बस आपको टाइप ही करना है, वहाँ पे कोई फॉन्ट का दिक्कत नहीं है। लेकिन हिंदी में बात करें तो यहाँ पर मंगल और कृति देव की बात आती है। तो देखिए सबसे पहले हम सजेस्ट करेंगे, देखिए हमने मंगल पे सीखा है, कृति देव पे मैंने यहाँ पर सीखा था, लेकिन उसके बाद वहाँ जो है थोड़ा सा टफ आ रहा था, लेकिन बहुत लोगों के लिए वह आसान भी होगा वैसे। और मैंने मंगल फॉन्ट पे ही सीखा है। तो मंगल फॉन्ट अगर आप जिसे नहीं सीखे हैं, अभी स्टार्ट करना चाहते हैं, तो सजेस्ट करेंगे आप मंगल फॉन्ट सीखिए। मंगल फॉन्ट सबसे बेस्ट है, ठीक है। ऐसा नहीं कि कृति देव वाले बेकार हैं, जैसे जिसका जिस पर फ्लुएंसी हो या जो पहली बार सीखना स्टार्ट करने वाले हैं तो वो लोग मंगल पर ही सीखें। अब मंगल के लिए कौन सी बुक बेहतर होगी, इसके लिए आपको बताते हैं कैसा कीबोर्ड आपको मिलेगा, ठीक है। देखिए यहाँ पर जैसे कीबोर्ड आपका हो गया, आप कीबोर्ड एक न्यू कीबोर्ड लाइए, या तो आपके पास पुराना भी कीबोर्ड होगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप उसी कीबोर्ड से आप टाइपिंग सीखिए। तो यहाँ पर जैसे आप देखेंगे एक कीबोर्ड लाएंगे और उसके बाद चाहे प्रो डाट का कीबोर्ड लाइए या किसी भी एक सिंपल कीबोर्ड लेते आइए और उसी पर आप टाइपिंग करना शुरू कर दीजिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर मंगल फॉन्ट पे जब टाइपिंग आप शुरू करते हैं तो मंगल पे कहाँ कौन सा अक्षर होता है, कौन सा लेआउट होता है, देख लीजिए यहाँ पर। जब यहाँ पर A S D F G यहाँ पर देखते हैं तो ए पे ओ आता है और उसके बाद ए आता है, फिर डी पे अ आता है। ए आपको पहले हिंदी वाला सीख, यहाँ पर इंग्लिश वाला सीखना पड़ेगा, तब आपको याद होगा कि यहाँ पर कौन से अक्षर पर कौन, कौन से लेटर पर कौन सा अक्षर है। जैसे ए पर ओ है, अगर आपको लिखना है जैसे सपोज that लिखना है ओ, तो आपको ए वाली की पर याद होना चाहिए कि यहाँ पर ए वाली की पर ओ है, ठीक है। तो मंगल वाले सेगमेंट में इस प्रकार दिया हुआ है। पहले आपको इसी पर प्रैक्टिस करना है, जो आपका जिसको कहते हैं होम, होम की बोलते हैं, ठीक है। इसी पर आपको करना है, इसी पर टाइपिंग करेंगे, यहाँ पर आपकी उंगली रहेगी, ठीक है, और यहीं से आपको ऊपर सीखना है, नीचे सीखना है। बाकी इसके बारे में डिटेल से वीडियो बनाएंगे कैसे आपको यहाँ पर टाइपिंग करना है और टाइपिंग के लिए आप कौन सी बुक ले सकते हैं सबसे बेस्ट है। तो पूजा पब्लिकेशन की देखिए बुक आती है कंप्यूटर हिंदी टाइपिंग ट्यूटर, यहाँ पर मंगल एवं कृतिदेव दोनों दिया गया है और यह हमने लिया, काफ़ी बेस्ट बुक है। और यहाँ पर आपको बिल्कुल चैप्टर वाइज दिया है, जैसे आपको सीखना है तो बिल्कुल चैप्टर वाइज दिया है, आप चैप्टर वाइज सीख सकते हैं कि आपका पहला दिन का जो रहेगा डे वन, डे वन में आपको कैसे सीखना है, फिर डे टू में कैसे सीखना है, डे थ्री में। तो ऐसे करते करते आप जो है लगभग पंद्रह दिन में पूरी तरह से यह कवर कर लेंगे। और उसके बाद जब आपकी जब आपको लर्न हो जाएगा कि किस किस उंगली पर कौन सी की है तो आप टाइपिंग करना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। टाइपिंग मतलब स्पीड बनना शुरू हो जाएगी। तो आप ये वाली बुक पहले परचेज कर लीजिए यहाँ पर mangal font के लिए, ठीक है, या kruti dev के लिए, दोनों दोनों चीज इसमें दिया हुआ है। तो इसको परचेज कर लीजिए और कीबोर्ड लेते आइए और डेली जो है इसका प्रिंट आउट भी आप निकलवा लीजिए और सामने आप रख दीजिए। और डेली जो है आधे घंटे या तो 30 मिनट, ठीक है, देखिए 30 मिनट जो है आप हिंदी करिए और 30 मिनट आप यहाँ पर इंग्लिश करिए, बस इतना बहुत है। और आज जो आप 30-30 मिनट देंगे ना, वही आगे चलकर आपके लिए काफी ज्यादा बेनिफिट होने वाला है। जब एग्जाम किसी का निकल जाएगा तब टाइपिंग स्टार्ट करेंगे तो फिर भैया बहुत दिक्कत होने वाली है। और अभी से आप आधे आधे घंटे अगर देना स्टार्ट कर देंगे तो आपको बिल्कुल भी भार महसूस नहीं होगा और आप इजीली टाइपिंग सीख भी जाएंगे और आपका टाइपिंग क्लियर भी हो जाएगा। और इस समय ऐसा मौका है कि आपको एक जॉब लेना है जैसे ही यहाँ पर बेरोजगारी का धब्बा हट जाए, ठीक है। तो बस अपने आप को पूरी तरह से पढ़ाई में झोंक दीजिए और टाइपिंग भी साथ में करिए और तैयारी भी करिए। और हमारे चैनल पर यहाँ पर आपको डेली जो है दो वीडियो मिल रही है। आज सुबह हमने कंप्यूटर सेगमेंट का वीडियो डाला था और कल हिंदी और यूपी का। तो देखिए शाम तक हो सके तो ये आपको हिंदी और यूपी का वीडियो मिलेगा, लेकिन उसके बाद आप लोग ये चीजें कर लीजिए, ठीक है। ये चीज आप खरीद के लाइए और उसके बाद आज से ही टाइपिंग करना स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो थोड़ी सी हेल्पफुल लगी तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में जरूर शेयर करें। तो जूनियर असिस्टेंट की तैयारी यहाँ पर बिल्कुल टॉपिक वाइज करवाई जा रही है, तो आप लोग चैनल के साथ जुड़ जाइए। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।